सो हे हेलो एवरीवन, जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को and welcome to my channel. तो आज मैं आप लोगों को दूंगी एक बहुत ही ज़्यादा ना स्पेशल वाली और टेस्टी रेसिपी, थोड़ी सी तरी वाली रेसिपी है ये, जो कि है arbi ki sabji की। इसको ना पेप्ची भी बोलते हैं, अरुई भी बोलते हैं, एक ही सब्जी है, नाम अलग अलग है, लेकिन आज इसको मैंने बनाया थोड़े से अलग तरीके से। तो सो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इसको ना बनाना कैसे है। तो हमने ले लेना है अरबी। अरबी को जैसे कि ना सबको पता ही है, इसको ना छील के बनाना पड़ता है, बिना छीले जो है आप इसको नहीं बना सकते हैं। तो समझने वाली बात है, इसको जो है छील लेना है और छीलने के बाद ही जो है इसको बहुत अच्छे से धो लेना है। अगर आप लोग स्मॉल साइज़ की अरबी जो है यहाँ पर यूज़ करेंगे, छोटी वाली, तो वो ज़्यादा बेटर होगी। अगर बड़ी वाली है तो उसको कट कर लेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर खड़ी अरबी जो है ऐसे ही बना रही हूँ, कटवट नहीं किया है मैंने इनको। और थोड़ा सा ना ज़्यादा तेल डाल के इनको ना फ्राई करके निकाल लेना है, जिससे कि थोड़ी सी जो है ये आधे अधूरे से पक जाने चाहिए। फिर उसी तेल में डाल देना है हमने थोड़ा सा जीरा और तीन से चार बारीक कटा हुआ लहसुन और डाल देंगे हींग। इनको ना बहुत अच्छे से ना धीमे आंच में ना पक जाने देना है। फिर डाल देना है प्याज। यहाँ मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज यूज़ किया है। तो प्याज जब तक पक रहे हैं हम लोग अरबी में मिक्स कर लेते हैं मसाले। अरबी में हम लोग मिक्स करेंगे मिर्ची पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ यहाँ पर करना है, और हल्दी पाउडर, नमक, धनिया पाउडर और डाल देंगे इसमें दही। दही यहाँ पे मैं तीन चम्मच यूज़ कर रही हूँ नॉर्मल स्पून से। दही जो है ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर क्योंकि मैं टमाटर का यूज़ नहीं कर रही हूँ इसलिए मैं यहाँ पर दही यूज़ कर रही हूँ। अगर आप लोग दही यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो टमाटर की प्यूरी भी जो है यूज़ कर सकते हैं। तो प्याज यहाँ पे हमारे बहुत अच्छे से पक गए हैं। साथ ही इसमें फिर हम लोग डाल देंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। और पेस्ट डालने के बाद बहुत अच्छे से ना इसको पका लेना है। प्याज आप देख ही सकते हैं बहुत अच्छे से हमारे जो है ब्राउन हो गए हैं। ध्यान रखना है प्याज को जो है वो जलाना नहीं है, ब्राउन होने देना है। और पेस्ट डालने के बाद मसालों को जो है अच्छे से पका लेना है। फिर हम लोग डालेंगे इसमें ड्राई पाउडर मसाले, जो कि है मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला डालना है और डालना है यहाँ पे सांभर मसाला या फिर पाव भाजी का मसाला। अगर आप लोग के पास ये दोनों मसाले नहीं है, सांभर और पाव भाजी का, तो आप लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं सब्जी मसाला या फिर किचन किंग मसाला, ठीक है। तो थोड़ा सा पानी डाल के जो है इसको पका लेना है ताकि हमारे जो मसाले हैं वो जले नहीं। फिर साथ ही इसमें ना डाल देना है कस्तूरी मेथी और यहाँ पर धनिया पत्ती का पाउडर जो है मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप लोग के पास धनिया पत्ती का पाउडर नहीं है तो आप लोग खड़ी धनिया जो पत्ती वाली होती है बाद में कट करके वो ऊपर से डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर जो है पाउडर का यूज़ किया है। मसालों को ना बहुत अच्छे से जो है पक जाने देना है। मसाले अगर कढ़ाई में लग रहे हैं। तो थोड़ा थोड़ा जो है पानी डाल के इसको बहुत अच्छे से पका लेना है। कोशिश करना है कि मसाले जो है बहुत ज़्यादा ना ढक ढक के नहीं पकाए जाएँ। अगर आप लोग ना ऐसे ही जैसे कि चलाते चलाते मसाले जो हैं अच्छे से पकाएंगे तो मसाले थोड़े से दानेदार हो जाते हैं और वो सब्जी में जो है देखने में भी अच्छी लगती है और बहुत जल्दी तरी जो है सब्जी का मतलब कि ग्रेवी का जो है वो बाहर आ जाएगा और देखने में अच्छी लगेगी। तो नॉर्मल सी बात है, खाने में भी अच्छी लगेगी। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के जो है मसालों को ना चलाते हुए पका लेना है। मसाले बहुत अच्छे से पक जाने के बाद इसमें हम डाल देंगे हमारी अरबी जो हमने मिक्स करके रखी थी दही के साथ। यहाँ पर मसालों में जो मैंने मिर्ची पाउडर का यूज़ किया है वो मैंने तीखी वाली मिर्ची डाली है और जो मैंने अरबी में यूज़ किया था वो मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाला था। वो तो पता ही है कि सिर्फ कलर के लिए होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ना जो अरबी है वो मसालों में डाल देने के बाद उसमें ना थोड़ा सा पानी डालेंगे। एकदम से ही जो है बहुत सारा पानी नहीं डाल देना है क्योंकि हमारी अरबी जो है आधी अधूरी सी पकी है क्योंकि हमने इनको फ्राई किया था। तो बीच बीच में ना ढक ढक के जो है इसको थोड़ी थोड़ी देर के लिए हम पका लेंगे जिससे कि हमारी अरबी जो है बहुत अच्छे से पक जाएगी। अगर आप लोग को ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा जल्दी बनानी है तो आप लोग ना अरबी को जो है ना एक सीटी कुकर में लगा सकते हैं जिससे कि अरबी जो है बहुत ज़्यादा जल्दी गल जाएगी या फिर पक जाएगी। तो यहाँ पे एक बार चलिए हम लोग चेक कर लेते हैं फोक स्पून से या फिर चाकू की मदद से, जैसे आप लोग कंफर्टेबल है, और इसको चेक कर लेना है ताकि अरबी जो है हमारी पकी है कि नहीं। तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है मुझे कि और थोड़ा सा पकाना चाहिए। तो ऐसे ही जो है ना बार बार एक ही प्रोसेस रिपीट करना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और इसको पका लेना है। पकाने में कोई टाइम नहीं लेगा, ये जल्दी ही पक जाएगी। और यहाँ पे जितनी ग्रेवी आप लोग ने रखनी है उतनी ग्रेवी डाल के एक से दो बॉईल जो है सब्जी को फिर आ जाने देना है, ऐसे ही पका लेना है। धनिया पत्ती की गार्निशिंग आप लोग कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारी सब्जी जो है ना एकदम स्पाइसी वाली तीखी तेज़ तरार सब्जी बनकर तैयार है। arbi ki sabji, दही वाली arbi ki sabji बनाकर देखिएगा ज़रूर, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बहुत ही ज़्यादा स्वाद लगेगी। और एक दिन में ना आप लोग तीन से चार बार जो है खाना खा ही जाएंगे ये सब्जी बनाने के बाद। मेरी वीडियोस अगर आपको अच्छी लगी, कोई भी एक वीडियो पसंद आ रही है सो प्लीज़ करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ऐसी प्लेन और सिंपल सी रेसिपीज़ देखने के लिए। जब तक के लिए बाय बाय, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys.